Welcome back students. आज हम पढ़ने वाले हैं भुवनेश्वर की लिखी हुई एकांकी स्ट्राइक। भुवनेश्वर जी 1910 में इनका जन्म हुआ, उन्नीस सौ सत्तावन में देहांत हुआ इनका। पूरा नाम इनका भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव था। हिंदी साहित्य का ये प्रमुख एकांकीकार रहे हैं। इनकी प्रमुख रचनाओं में तांबे के कीड़े, कठपुतलियाँ, ऊसर, हम अकेले नहीं हैं, इतिहास की केंचुली, आज़ादी की नींव, जेरूसलम, सिकंदर आदि के नाम प्रमुख हैं। जियो की गाड़ी इनकी अंतिम रचना है जो 1950 में प्रकाशित हुई थी। जीवन की कड़वाहट, मानवीय विकृति और वैचारिक विद्रोह में ऐसे लगता है जैसे इनका साहित्य का स्थायी भाव है, यानी कि ये जितना भी इन्होंने लिखा है उस सब में इन्होंने वैचारिक विद्रोह, मतलब कि कहीं ना कहीं ये वैचारिक रूप से जो व्यवस्था थी उसके विद्रोह करते रहे। जीवन में कहीं ना कहीं जो इंसान के जो कड़वाहट की वजह से जो विकृतियां आ जाती हैं वो इनके साहित्य में जगह जगह दिखती रहीं। शायद इसका कारण कहीं ना कहीं ये भी रहा हो कि इनके अपने जीवन में बहुत इनको कड़वे अनुभव रहे, बहुत इन्होंने खराब खराब परिस्थितियों को देखा था और साथ ही इन्होंने समाज में जो व्यवस्था अव्यवस्था फैली हुई थी, लिटरली जो गलत चीज़ें हो रही थी, जो भ्रष्टाचार हो रहा था, उस सबको बहुत करीब से देखा था। सन 1950 में इनका जन्म हुआ तो देश आज़ाद हुआ। उसके बाद की जो आ, शायद पाँच सात साल दस साल का बच्चा चीज़ों को समझने लग जाता है, तो इन्होंने साठ से और साठ नहीं भी माने तो सत्तर से सत्तर के दशक की जो अव्यवस्थाएं थी वो देखी हैं अच्छी तरह से, तो उनको देखते हुए उन्होंने उन्हें ही अपने साहित्य में उतारा है। इनकी सबसे बड़ी विशेषता बेटा भुवनेश्वर जी की ये है कि ये अपनी भाषा के मामले में बहुत सजग हैं। इनको बहुत अच्छी तरह से मालूम होता है कि कहाँ पर इन्हें तर्क करना है, कहाँ पर चिंतन करना है। भाषा के एक होता है ना, जो भाषा में एक एक शब्द को पकड़ने वाले लोग, उस तरह के व्यक्ति हैं और उसी तरह से इनका जो साहित्य है उसमें हमें एक एक शब्द को पकड़ना पड़ता है कि किस तरीके से क्या बात कहाँ पर कह गए हैं। एक युग प्रवर्तक एकांकीकार माने जाते हैं और कारवां नामक एकांकी संग्रह से इनको प्रसिद्धि मिली थी। इनका सबसे जो फेमस एक तरह से संग्रह रहा वो कारवां रहा। अपने एकांकियों के माध्यम से इन्होंने जो आधुनिक शहरों में जो कृत्रिम जीवन है, जो बनावटी जीवन है, जो शहरों का जो बनावटीपन है, उस पर तीखे व्यंग्य किए हैं हमेशा ही। और स्ट्राइक जो इनकी एकांकी है वो भी एक तरीके से शहरी जीवन में जो भुवनेश्वर का जो है मध्यम वर्गीय परिवार जो होते हैं उसी के खोखलेपन को एक चित्रण कर रहे हैं बेटे। इसमें कई जगह पर इस एकांकी में बड़ा तर्क के साथ में ये बताने की कोशिश करते दिखते हैं कि आधुनिक विचारों से जो हम कहते हैं कि व्यक्ति भरा हुआ है, वो जब दिखावा करता है तो कहीं ना कहीं वो संबंधों में भी दिखावा करने लग जाता है। वो फिर दिखावा करने में किसी को नहीं बख्शता, वो हर जगह दिखावा ही कर रहा होता है।
पुरुष जो है इस एकांकी में उसकी दूसरी शादी हुई है। उसकी जो पहली पत्नी है उसकी जीवन शैली से ऊब चुका था, वो उससे खींचते हुए उसे गालियाँ सुनाता है और अपनी वर्तमान पत्नी के लिए कहता है, जो अब उसकी पत्नी है उसके लिए कहता है कि हमारे बच्चे नहीं हैं, हम दोनों क्लबों में साथ नहीं जाते। जब क्लबों में साथ नहीं जाते, क्लबों में जाते हैं पर वो अपने क्लब में जाती है, मैं अपने क्लब में जाता हूँ। हम हफ्ते में केवल एक बार सिनेमा देखते हैं, बाकी हमारे अपने अपने शेड्यूल्स होते हैं। पहाड़ जंगल जाने का हमारे पास वक्त नहीं, क्योंकि उसे कहीं और जाना होता है, मुझे कहीं और जाना होता है। पर हम बेहद खुश हैं। कभी हमें भेदभाव हुआ ही नहीं, मतलब ना मैंने उसे टोका ना उसने मुझे टोका, तो हमारे बीच कभी भेदभाव ही नहीं हुआ। फिर वो कहता है कि मैं कहना चाहता हूँ कि दोनों ने अपनी अपनी जगह को समझ लिया, मतलब उसने अपनी जगह को समझ लिया है, मैंने अपनी जगह को समझ लिया है, मतलब उसकी लाइफ में मेरी क्या जगह है वो मैंने समझ लिया है, और मेरी लाइफ में उसकी क्या जगह है वो उसने समझ लिया है। वो बीमार पड़ती है तो मैं डॉक्टर के ढेर नहीं भर देता, डॉक्टर से घर नहीं भर देता। मतलब वो जब बीमार पड़ती है तो मैं डॉक्टरों से घर नहीं भरता हूँ, और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो वो भी रोती धोती नहीं है। भारतीय समाज में लेकिन ये बड़ा ही एक अलग सा एक उन्होंने कही है भुवनेश्वर जी ने, यहाँ के लोगों को ये चीज़ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई होगी पढ़ने के टाइम पर कि पति पत्नी के बीच में कोई झगड़ा ही ना हो, वो दोनों एक दूसरे की केयर ही ना करें। कोई पत्नी बीमार पड़ रही है तो पति डॉक्टर से घर ही ना भरे, और पति बीमार पड़े तो पत्नी रोए धोए ही नहीं। ये चीज़ उस समय जिस समय एकांकी लिखी गई थी, हालांकि आज भी बड़ा एक तरह से ऑकवर्ड ही लगता है, लेकिन दोनों एक दूसरे की परवाह ना करें, अपने अपने जीवन में व्यस्त रहें, कोई किसी को ना टोके, ये कहीं ना कहीं एक अपनेपन वाली चीज़ लगती नहीं है। अगर झगड़ा नहीं हो रहा है तो ये समझना चाहिए कि कहीं ना कहीं कुछ दिक्कत है। बाहर बाहर से सब कुछ ठीक चल रहा है लेकिन अंदर घुटन है। तो चलिए एकांकी शुरू करते हैं। एकांकी के दो पात्र हैं, एक पति पत्नी है, युगल है। तो दोनों पति पत्नी के स्वभाव में कोई मेल नहीं है। पति अधेड़ आयु का व्यक्ति है और पत्नी जो है वो जवान युवती है। पत्नी पति की किसी भी बात में कोई रुचि नहीं दिखाती है कभी भी, वो पति को ठीक से उत्तर भी नहीं देती है। खाने की मेज़ पर पति बड़ी मीठी मीठी बातें कर रहा है, लेकिन पत्नी जो है वो उसकी बातों को अनसुना कर रही है, बड़े अनमने ढंग से बातें का जवाब दे रही है। पत्नी ने बिना बताए, पति को बिना बताए ही अपना लखनऊ जाने का कार्यक्रम बना लिया है। पति हैरान होता है, उसको थोड़ा सा लगता है कि ये ऐसे क्यों जा रही है, लेकिन वो कहता कुछ नहीं है और उससे पूछता है कि क्यों जाना है, कुछ काम है? कहती है नहीं, ऐसे ही जाना है, घूमने जाना है। वो कुछ सखियों के नाम बताती है अपनियों के कि मैं इनके साथ जा रही हूँ। चली जाती है।
पति जो है आता है, अपने मित्र को उसने खाने पर इनवाइट किया हुआ होता है रात के खाने पर। घर में आता है तो किचन की चाबियाँ पत्नी के पास ही हैं, लेकिन वो रात को लौट करके नहीं आती है। अब जो पुरुष है वो पत्नी के लखनऊ से वापस आने का इंतज़ार कर रहा होता है, साथ में दोस्त बैठा होता है, उसके साथ बातें करता है। वहाँ कहीं ना कहीं उसका कैरेक्टर रिवील होता है कि पुरुष की मानसिकता क्या है। तभी एक चपरासी आकर के बताता है कि उसकी पत्नी जो है वो आज नहीं आएगी। पति अपना समूह लेकर के चला जाता है, क्योंकि वो उससे पहले यही कह रहा था कि परिवार को एक तरह से जो पति पत्नी होते हैं वो एक किसी मशीन के कलपुर्जे होते हैं, एक कलपुर्जा खराब हो जाए तो दूसरे को बदल लेना चाहिए उसको, ताकि फिर पुर्जे से फिर मशीन दोबारा चलने लग जाती है। इस तरह की बातें वो कर रहा था, जीवन को एक फैक्ट्री बता रहा था। तो जब वो उसे आकर के चपरासी बताता है कि आपकी पत्नी जो है क्या कि आज नहीं आएगी, कल आएगी, तो जो मित्र है जो आया हुआ है साथ में वो उसको कहता है कि आपकी फैक्ट्री में तो स्ट्राइक हो गई, यानी कि आप अपने जीवन को जो स्ट्राइक एक तरह से फैक्ट्री कह रहे थे वहाँ तो अब स्ट्राइक हो गई। घर की जो चीज़ें बिखरी पड़ी हैं पत्नी के ना होने की वजह से, घर में खाना नहीं बन पा रहा है, उन लोगों को वहाँ पर डिनर नहीं मिल पा रहा है, मेहमान भी ऐसे ही बैठा हुआ है, तो एक तरीके से स्ट्राइक वाले ही लक्षण है। जब स्ट्राइक हो जाती है तो कुछ काम नहीं होता है। तो एक तरीके से जो पुरुष है उसके जीवन को जो फैक्ट्री मान रहा है, तो उस जीवन रूपी फैक्ट्री में तो फिर स्ट्राइक हो गई। ये बात कही है युवक ने, और कहीं ना कहीं सारी की सारी जो चीज़ें हैं उनको ये शीर्षक जो है वो सार्थक करता है, और यहीं पर एकांकी खत्म हो जाती है। तो इस कमी इसकी हम लोग समीक्षा कर लेते हैं बेटा इस एकांकी की। सबसे पहले देखते हैं कथावस्तु इसकी। कथावस्तु या कथानक एकांकी का वर्ण विषय होता है हमेशा, उसका प्राण तत्व होता है। इससे कथा को सुनियोजित ढंग से प्रस्तुत करने में बेटे सहायता मिलती है। अब ये स्ट्राइक जो है इसकी कथावस्तु टोटल तीन दृश्यों में प्रस्तुत की गई है। पहला दृश्य है जिसमें दोनों पति पत्नी नाश्ता कर रहे हैं, नाश्ते की टेबल पर हैं। पति जो है अपनी फैक्ट्री की बातें करता है और पत्नी जो है उसकी उसकी बातों में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाती है। पति कहता है कि साढ़े चार बजे उसकी मीटिंग है, वो आठ बजे घर वापस लौटेगा, लेकिन पत्नी जो है सुनते हुए भी फिर अनसुना कर देती है और कहती है कि मुझे तो आज लखनऊ जाना है। पति जो है वो हैरान होता है कि अचानक से इसको जाना है, इसने पूछा भी नहीं, बताया भी नहीं। और फिर जब वो पूछता है कि ऐसे कोई जाने का कोई खास कारण है क्या, तो कहती है नहीं, ऐसे ही घूमने जा रही है। फिर वो कुछ महिलाओं के नाम लेती है कि इनके साथ, इनके साथ, इनके साथ मैं जा रही हूँ। कुछ देर बातें करने के बाद जो पति है वो मीटिंग के लिए चला जाता है वहाँ से, और पत्नी जो है वो घर में बैठी बैठी ही अपनी उन सहेलियों का इंतज़ार कर रही होती है जिनके साथ उसको जाना है।
तो इस पूरे दृश्य में बेटा जो डायलॉग है, जो संवाद है, उनसे क्लियर पता चलता है कि पति जो है वो तो पत्नी को एक तरह से लुभाने की बातें कर रहा है, उसके सामने मीठी मीठी बातें कर रहा है कि किसी तरीके से उससे सीधे तरह से बात करे, लेकिन पत्नी उसको बिल्कुल भी महत्व नहीं देती है। पत्नी उससे अनमने ढंग से ही बात करती है, उससे हमेशा कुंठित ही रहती है, उसे पसंद नहीं करती है शायद अंदर अंदर, और वो जाने का वहाँ से प्लान कर चुकी है, उसे बताना भी ज़रूरी नहीं समझती, उसे पूछना तो बिल्कुल ज़रूरी नहीं समझती है। तो कहीं ना कहीं दोनों के बीच में जो एक छुपा हुआ अलगाव है, साथ रह रही है उसके बावजूद दोनों एक दूसरे के साथ नहीं है, वो अलगाव साफ दिख जाता है बेटे। इसके बाद दूसरा दृश्य शुरू होता है जिसमें कि एक कोई क्लब है, क्लब में दिखाया गया है। क्लब के अंदर बड़ा ही ऊब से भरा हुआ, बड़ा नीरस सा, बनावटी सा वातावरण है वहाँ का। तो क्लब में लोग जो हैं वो अपनी ऊब को हटाने के लिए एक दूसरे को पसंद भी नहीं कर रहे हैं, उनसे बात भी करनी है, कुछ इस तरह का सा माहौल है कि दिखाने के लिए हम मॉडर्न हैं, हम एडवांस हैं, हम रईस हैं, ये दिखाने की कोशिश में वो लोग बातें करते हैं, सिगरेट खे पीते हैं, खेलते हैं, लेकिन फिर भी वहाँ के वातावरण में जान नहीं आती है, वो ऐसे ही नीरस सा ही बना रहता है। लोग बस दिखाने के लिए कि हम इंजॉय कर रहे हैं, इस तरह का चीज़ें वो एक तरह से संवादों से साबित हो जाता है। यहाँ भी संवाद जो सदस्य हैं उनकी आपस में बातें होती हैं, बहुत से टॉपिक्स पर बात करते हैं वहाँ के लोग, लेकिन कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं होता है जिसमें सब लोग दिलचस्पी लें और लंबे टाइम तक बात हो पाए। तो कोई भी विषय जो होता है वहाँ पर ज़्यादा देर तक चर्चा के लिए नहीं टिक पाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें इसलिए साबित, मतलब कहीं पर आपको किसी बात को करने में मज़ा आ रहा है सब लोगों को, तो आप उस चीज़ पर बात करते हुए लंबी खींचेगी बात, सभी लोग अपनी अपनी राय पेश करेंगे। लेकिन यहाँ दिखाया गया कि सब इकट्ठे हैं, लेकिन फिर भी कोई किसी की बातों में दिलचस्पी नहीं लेता है। सबके अपने अपने इंपॉर्टेंस हैं, अपने अपने विचार हैं, एक दूसरे से विचार भी मेल नहीं खाते हैं। बस सभी के अंदर एक यही है कि हम और उसे सुपीरियर हैं, ये दिखाने की कोशिश है। इसके बाद तीसरा दृश्य है, इसमें पति जो है उसका नाम श्रीचंद है, नाम खुल जाता है यहाँ तक आते आते। अपने ऑफिस के एक मित्र को, युवक मित्र को अपने घर लेकर के आता है, घर पर बुलाता है खाने के लिए, डिनर के लिए, रात के खाने के लिए। दोनों बैठे हुए हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन उसकी पत्नी जो है वो अभी तक लखनऊ से लौटी नहीं है और नौकर जो है वो छुट्टी पर है, इसलिए दोनों को इस टाइम खाना भी नहीं मिल पा रहा है, खाना नहीं बन पा रहा है, चूल्हा ठंडा पड़ा हुआ है। दोनों आपस में बातचीत करते हुए टाइम पास कर रहे हैं। पुरुष युवक से कहता है कि शादी ना एक बड़ी गंभीर समस्या है जिसके साथ खिलवाड़ नहीं किया जा सकता है। फिर वो कहता है कि जीवन और फैक्ट्री एक जैसे होते हैं। जीवन जो है एक फैक्ट्री और मशीन की तरह से है जिसमें स्त्री और पुरुष उस मशीन के दो कलपुर्जे होते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं होता कि दोनों पुर्जे जो है वो भी एक दूसरे को जाने पहचाने, उनका अपना अपना काम है, वो करते रहें तो मशीन चलती रहती है। यानी कि गृहस्थी में भी पति और पत्नी अगर अपनी अपनी ड्यूटी परफॉर्म करते रहें, आपस में एक दूसरे को ना भी जाने तो भी गृहस्थी चल जाती है।
मशीन का एक पुर्जा खराब हो जाए तो उसे बदल लेना चाहिए। साथ में वो कहता है कि अगर मशीन का एक पुर्जा खराब हो तो उसे बदल लेना चाहिए, यानी कि पति अगर खराब है तो पत्नी को बदल लेना चाहिए, पत्नी खराब है तो पति को अपना जीवन साथी बदल लेना चाहिए और मशीन फिर से चलने लग जाती है, तो गृहस्थी फिर से चलने लग जाती है। पुरुष का इशारा अपनी उसकी जो पहले उसकी पत्नी थी जिसकी मृत्यु हो चुकी है उसकी तरफ होता है कि वो मेरा पुर्जा खराब था, मैंने बदल लिया, अब मेरी मशीन, मेरी शादी वाली मशीन ठीक ठाक चल रही है। इस बातचीत के बीच ही एक चपरासी आता है और आकर के पुरुष को एक पत्र पकड़ाता है जिसमें लिखा होता है कि उसकी पत्नी आज नहीं आएगी, कल आएगी। इस पर युवक कहता है कि जबकि उसको मालूम है कि चाबियां उसी के पास हैं, लेकिन फिर भी वो परवाह नहीं करती है, नहीं आती है लौट करके। बस यही पता चलता है कि वो आज नहीं आ रही है, कल आएगी। घर अव्यवस्थित फैला हुआ है, पति के खाने के लिए यहाँ पर खाना नहीं है, बनाने का जुगाड़ भी नहीं है क्योंकि किचन में ताला है, चाबियाँ पत्नी के पास हैं। तो ऐसे में युवक जो है वो कहता है कि जब वो कह रहा था पति श्रीचंद कह रहा था कि भाई ऐसा है कि शादी तो फैक्ट्री की तरह से होती है, तो युवक कहता है कि आपकी फैक्ट्री में तो स्ट्राइक हो गई, यानी कि आपकी शादी रूपी जो फैक्ट्री थी यहाँ पर काम तो सारे के सारे बंद पड़े हैं, तो आपकी फैक्ट्री में स्ट्राइक हो गई। तो एकांकी की कथा वस्तु जो है वो यहीं पर ख़त्म हो जाती है। कथानक या कथा वस्तु की दृष्टि से जब हम भुवनेश्वर की लिखी हुई इस एकांकी को पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि इस एकांकी का जो कथानक है बड़ा ही सुगठित है, सुसंबद्ध है। एक एक डायलॉग, एक एक घटना साथ में एक दूसरे से जुड़ी हुई है और सिलसिलेवार बढ़ती चली जाती है और ऐसा लगता है कि जैसे बिल्कुल बहता चला जा रहा है संवाद। कथानक जो है वो आधुनिक ज़िंदगी जी रहे, मतलब एक तरह से अपने आप को मॉडर्न कहने वाले, आधुनिक कहने वाले एक मध्यम वर्गीय परिवार का एक तरह से सिंबल लेकर के सिंबॉलिक वे में लिया गया, पूरे के पूरे समाज को ही वो यहाँ पर प्रदर्शित करते हैं कि मध्यम वर्गीय परिवारों में आजकल क्या व्यवस्था चल रही है। इसमें एक ऐसा मध्यम वर्गीय परिवार लिया गया है, ऐसे पति पत्नी लिए गए हैं कि जो स्वाभाविक और आशातीत मधुर आत्मीय संबंधों का चित्रण करते हैं, जो है किया करते थे पहले, लेकिन यहाँ पर उसके बिल्कुल उल्टा दिखाई दे रहा है। इस एकांकी में दोनों के बीच संबंध मधुर नहीं है, दोनों के बीच संबंध अमधुर हैं, एक्चुअली ठंडे संबंध हैं एक तरीके से। एकांकीकार ने आधुनिक जिंदगी के एक ऐसे पहलू का चित्रांकन किया है जिसमें मध्यम वर्गीय समाज की संज्ञा तो इसे दे दी जाती है, लेकिन जिसका जीवन जो होता है वो निम्न वर्गीय स्वरूप से कुछ मिलता जुलता होता है, यानी कि उनका आपस में कुछ लेना देना नहीं होता है, अपने अपने जीवन में व्यस्त होते हैं। अब इस एकांकी के पात्र और चरित्र चित्रण, पात्र इसमें जो है मेनली दो ही पात्र हैं, बाकी गौण पात्र हैं युवक और चपरासी युवक जो गौण पात्र हैं।
और इस एकांकी में इनके ही बारे में हम लोग जानेंगे। श्रीचंद और उसकी युवा पत्नी दो पात्र हैं। श्रीचंद का जीवन जो है वो भौतिकतावादी दृष्टिकोण है उसका, एक तरीके से वो मटेरियलिस्टिक बंदा है एक तरीके से। उसकी संकुचित मनोवृत्ति है और संकीर्णता है, उसको जगह जगह व्यक्त किया गया है उसके डायलॉग्स के ज़रिए, उसके संवादों के ज़रिए। जो किस तरीके से जीवन को एक तरीके से दिखावा, सहूलियत के हिसाब से समझता है, बाकी उसे किसी और के सुख की, किसी और की सुविधा की ज़रूरत होती नहीं है। उसकी पत्नी जो है आयु में, उम्र में उसे काफ़ी छोटी है, पहली पत्नी का देहांत हो चुका है और श्रीचंद जो है उसको ये चिंता है कि आगे आगे मैं और कमाऊं ताकि सुख और चैन से जी सकूँ, मेरा ऐश्वर्य बना रहना चाहिए, लग्जरियस लाइफ मेरी बनी रहनी चाहिए, मेरी पावर बनी रहनी चाहिए, इसके लिए पैसा कमाना बहुत ज़रूरी है। जबकि जो उसकी पत्नी है उसकी नज़र में छोटी छोटी इच्छाएँ पूरी कर ली जाए टाइम के साथ, ये बात उसे इम्पोर्टेंट लगती है। उसको इस बात की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश नहीं है कि मेरे पास बहुत पैसा होना चाहिए, बहुत पावर होनी चाहिए, नहीं, वो साथ के साथ अपनी कुछ छोटी छोटी खुशियों को जी लेना चाहती है, वो बड़ी खुशियों का इंतज़ार नहीं करती है। ऐसी चीज़ किसी भी महिला के साथ, किसी भी पुरुष के साथ जुड़े हुए हो सकते हैं जो कि छोटी छोटी इच्छाओं को अपनी पूरा करना चाहते हैं। पुरुष के जीवन का एक ही लक्ष्य है कि वो शक्ति प्राप्त करे, सामर्थ्य प्राप्त करे और उसका हर मतलब कि उस शक्ति और सामर्थ्य के बल पर ही सफलता मानता है कि जब मेरे पास शक्ति में हो जाएगी, मेरे पास जो है सामर्थ्य हो जाएगी, मतलब कि मेरे पास खूब पैसा आ जाएगा, तभी मैं सफल होऊंगा। उसका मानना है, वो एक डायलॉग देता है कि एक दिन सुख दुख शीशियों में बिका करेंगे, यानी कि न सुख की वैल्यू रहेगी ना दुख की वैल्यू रहेगी, दोनों चीज़ें बिकाऊ हैं। दूसरी ओर उसकी पत्नी जो है उसका असंतोष है उसकी बातों से, उसकी बातों से वो सहमत नहीं है और उसका बेपरवाह व्यवहार है, वो परवाह नहीं करती है। उसके क्रियाकलापों से साफ झलक जाता है। वो पति को बिना बताए ही अपना लखनऊ जाने की योजना बना लेती है और बाद में पूछे बिना बना लेती है और जाने से पहले बताती है। उसके बाद वो बिना ही उसकी परवाह किए रात को वहीं रुक जाती है, जबकि घर की चाबियां भी उसी के पास होती हैं। पात्र और चरित्र चित्रण की दृष्टि से अगर देखा जाए तो जो स्ट्राइक एक है, ये एक श्रेष्ठ और भाववर्धक एकांकी है। इसमें भावना प्रधान एकांकी है। पात्र कुल दो ही हैं, स्त्री और युवक, स्त्री और पुरुष। युवक जो तीसरा है वो गौण पात्र है एक तरीके से। पुरुष का चरित्र एक विवेकशील और सुलझे हुए व्यक्तित्व के रूप में प्रस्तुत किया गया है, जबकि युवक का चरित्र अबोधपूर्ण है, अनुभवहीन है। यानी कि पुरुष जो है वो अनुभवी व्यक्ति है, विवेकशील व्यक्ति है, आधुनिक व्यक्ति है। अब युवक से वो कहता है, युवक कहता है उससे कि जब वो कहता है कि जो आ, शादी है वो मशीन की तरह होती है, तो वो कहता है पर मान लीजिए मशीन का एक पुर्जा बिगड़ जाए, तो पुरुष हंसता हुआ कहता है तो पुर्जा बदल डालिए, स्वयं बदल डालिए। किताब, मैं आपको बताऊंगा किताबें क्या हैं। मैंने रुई के व्यापार पर एक छोटी सी किताब लिखी, वही सब बातें लिखी जो लोग रोज सोचते थे और जिनकी चर्चा करते थे। नतीजा ये हुआ कि किताब की धूम मच गई, पर उन उसूलों की जिनकी मैंने वकालत की थी काम में लाने की मैं सपने में भी नहीं सोच सकता, सपने में भी नहीं सोच सकता।
कहता है कि रुई के व्यापार पर मैंने एक छोटी सी किताब लिखी थी, बातें सारी की सारी वही थी जो लोग रोज़ सोचा करते थे, जिनकी आपस में चर्चा किया करते थे। तो मेरी किताब की धूम मच गई, लेकिन अगर मैं पर्सनली अपनी बात करूँ तो मैं उन उसूलों को कभी सपने में भी पालन करने की, काम में लाने की बात नहीं सोच सकता जो मैंने खुद अपनी किताब में लिखी है। इसके बाद जो स्त्री पात्र है उसका चित्रांकन भी बड़े उदार रूप में किया गया है और वो एक तरीके से युवा युवती एक युवा महिला दिखाई गई है जिसकी एक ज़्यादा उम्र वाले व्यक्ति के साथ शादी हुई है। तो कहीं ना कहीं एज गैप जो है, ये जनरेशन गैप जो है, कहीं ना कहीं ये भी उनके बीच में सामंजस्य बनने में बाधा बनता होगा। दोनों एक दूसरे के बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं है, ये चीज़ वहाँ पर संवादों से पता चल जाती है। अब एकांकी का शिल्प, शिल्प आधुनिक शिल्प का प्रयोग किया है भुवनेश्वर ने। तीन छोटे छोटे दृश्यों में ही उन्होंने आधुनिक समाज के खोखलेपन को पूरी तरह से उजागर कर दिया है। पहले दृश्य में वो एक पति पत्नी के अलगाव को, और दूसरे जो दूसरा दृश्य है उसमें देश में जो क्लब बन रहे हैं जगह जगह उस टाइम पर क्लब बन रहे थे, उनके उबाऊ नीरस वातावरण को, और तीसरे दृश्य में दोनों के दोनों दृश्यों का कंक्लूजन, एक तरीके से निष्कर्ष, निचोड़ निकाल करके दिखा देते हैं कि दोनों जगह जो ऊब थी, पहले पति पत्नी में फिर क्लब में जो दिखाया हुआ एक तरीके से पूरे समाज का एक तरीके से संकेत है, लक्षण है कि पूरा समाज इसी तरह से हो रखा है। केवल एक पति पत्नी ही इस तरह से अपना जीवन यापन नहीं कर रहे हैं, बल्कि सारा समाज ही ऐसा हो गया। ये चीज़ उन्होंने क्लब का दृश्य ऐड करके साबित करने की कोशिश की है। आगे है कथोपकथन या संवाद। संवाद जो होते हैं किसी भी एकांकी में सबसे महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। यहाँ पर पात्रों की मनोवृत्ति का संवादों से ही पता चलता है, और यहाँ पर भी हमें जो युवक, जो पुरुष है श्रीचंद और उसकी पत्नी, उनके बारे में उनके संवादों से ही पता चलता है कि उनकी मानसिकता क्या है, उनके विचार क्या है, उनके आपस में संबंध क्या है। यहाँ एकांकीकार जो होता है उसका जो उद्देश्य था वो भी संवादों से ही पता चलता है। इस एकांकी के जो संवाद हैं संक्षिप्त हैं, सार्थक हैं। भाषा की सांकेतिकता का ध्यान रखना दर्शनीय है। सिंबॉलिक हैं कई जगह पर, सांकेतिक संवाद हैं, और शीर्षक अपने आप में खुद एक प्रतीक है जो कि मशीनी युग की निस्सारता का दर्शन कराता है। यानी कि ये युग मशीनी बन चुका है, लोग मशीन जैसे बन चुके हैं, उनके अंदर भावनाएं कम हो गई हैं, समाज भौतिकतावादी बन चुका है, जीवन लग्जरियसली जीना चाहता है। यहाँ तक कि पति पत्नी जो है वो भी आपस में एक दूसरे को मशीन का पुर्जा मान करके जीवन जी रही है साथ में। और आधुनिक वैज्ञानिक सभ्यता जो है फैक्ट्री की तरह से हो गई, लोग फैक्ट्री की तरह से अपने आप में समाज एक फैक्ट्री बन गया है जहाँ सभी लोग मशीन की तरह काम कर रहे हैं। और शीर्षक जो इसको जो एक शीर्षक जो दिया गया है स्ट्राइक, ये अंतिम दृश्य में पत्नी की अनुपस्थिति की वजह से घर में जो अव्यवस्था फैली हुई है, जो चीज़ें यहाँ अपनी अपनी जगह पर नहीं है, एक तरीके से जब किसी फैक्ट्री में स्ट्राइक होती है तो चीज़ें जैसे बिखर जाती हैं, काम रुक जाते हैं, अव्यवस्था फैल जाती है, उसी चीज़ को एक तरीके से यहाँ पर ये पूरा का पूरा दर्शित करता है। तो शीर्षक जो है अपने आप में पूरी की पूरी व्यवस्था को दर्शा देता है स्ट्राइक।
एकांकी के बेटे सात तत्व माने जाते हैं। किसी भी एकांकी की कथा वस्तु कथा या कथानक कहते हैं। पात्र और चरित्र चित्रण होते हैं। तीसरा कथोपकथन या संवाद योजना होती है। चौथी विदेश काल या वातावरण होता है। पांचवा भाषा शैली होती है। छठा उद्देश्य और सातवां अभिनय। इनको आपने हमेशा ध्यान रखना है बेटा, किसी भी एकांकी का जब आप समीक्षा लिखते हैं। चरित्र चित्रण भी होता है, वो भी चुन चुन करके प्रस्तुत किया जाता है, यहाँ पर लेखक ने किया है है ना। तो संक्षेप में यही कहा जा सकता है कि ये जो स्ट्राइक नाम की एकांकी है, ये बड़ी ही सफल एकांकी है। देश काल वातावरण, हाँ ये बीच में इनके डायलॉग थोड़े से दिए हैं इस चीज़ को याद करने के लिए। दूसरे शब्दों में एकांकी का जो है कथोपकथन यानी कि संवाद की बात हम कर रहे थे बेटा यहाँ पर, है ना। तो युवक कहता है जिक्र तो शादी का था। पुरुष कहता है हाँ हाँ शादी को ही लीजिए, आप मानते हैं कि हर एक आदमी को जाति की जिंदगी में दाखिल होना जरूरी है। जैसा मैं प्राय कहता हूँ कि दुनिया साझे की दुकान है और हर एक बालिग आदमी का कर्तव्य है कि उसका साझेदार, दुनिया साझे की दुकान है, हर व्यक्ति को उसमें साझेदार बनना चाहिए। अगर इस कोशिश में आप अपनी जान नहीं खपा देते तो आप मनुष्य कहलाने का कोई हक नहीं रखते, यानी कि आप दुनिया के साझे की दुकान है, इसमें साझेदार बनिए, दुनिया में शामिल हुई है। अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो आप मनुष्य कहलाने का हक नहीं रखते हैं। बड़ा उत्तेजित होकर के वही बात कहता है। फिर कहता है कि मैं कहता हूँ सभी की सभी किताबें गलत है, झूठी है, यानी कि किताबों में बातें बढ़ा चढ़ा कर लिखी जाती है, उनका अमल कोई नहीं करता है। इतने पर युवक कहता है कि मैंने तो शादी नहीं की, मैं शायद कभी भी औरत के दिमाग के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता। पुरुष कहता है भाईजान शादी एक गहरी समस्या है, है ना। तो उसके बाद वो पूरी की पूरी बात वही बताता है कि आप एक फैक्ट्री में तो हर तरह का विज्ञान, कानून, विशिष्ट ज्ञान लगाते हैं, फिर क्या कारण है कि जीवन को ऐसे परमात्मा के भरोसे छोड़ दिया जाए कि उसमें आदमी की सस्ती से सस्ती, निकम्मी से निकम्मी शक्तियां ही सिर्फ काम में लाई जाए, यानी कि सारी की सारी शक्तियों का, सारे के सारे ज्ञान का, सभी चीज़ों का यहाँ पर काम में लाया जाना चाहिए। शादी में भी इसको भी ऐसे ही भगवान भरोसे नहीं छोड़ देना चाहिए, यहाँ भी अपनी सारी ट्रिक्स लगानी चाहिए। ये बात संवाद है ये पुरुष का। तो कहता है आप कहते हैं मैं औरत को समझ नहीं पाता, जनाब ये सब कोरी बातें हैं, समझने की ज़रूरत क्या है। मशीन की एक पुली दूसरी को नापने, जोखने, समझने नहीं आती। मतलब मशीन का एक पुर्जा दूसरे को ना भी समझे तो कोई समस्या नहीं है। अगर आप औरत को नहीं समझेंगे, औरत आपको नहीं समझेगी तो भी शादी में कोई समस्या नहीं आएगी, क्योंकि स्त्री पुरुष तो जीवन की मशीन के दो पुर्जे हैं। यहाँ पर वो जो पुरुष कहता है, युवक जो कहता है कि मैं स्त्री को नहीं समझ सकता इसलिए मैंने शादी नहीं की, तो यहाँ पर पुरुष ये जवाब देता है। देश काल वातावरण, ये जो एकांकी है इसमें सुबह का दृश्य दिखाया गया है पहले, है ना। उसके बाद क्लब का दृश्य दिखाया गया है। उसके बाद रात को घर का दृश्य दिखाया गया है, पत्नी लखनऊ चली गई है। देश काल वातावरण घर का दृश्य है, क्लब का दृश्य है, फिर वापस क्लब का दृश्य है, सुबह का दृश्य है, फिर शाम का दृश्य है और फिर रात का दृश्य है। माहौल जो होना चाहिए इन बातों के लिए, पत्नी को सुबह बता के जा रहा है, पति की मीटिंग के लिए जाना है, पत्नी सुबह ही बता रही है कि मुझे लखनऊ जाना है, ये चीज़ें सुबह की घटनाएँ हो जाती हैं। फिर रात को भी पत्नी नहीं लौट रही है तो रात का समय एक तरीके से ऐसा होता है जब हर व्यक्ति मान के चलता है कि परिवार के सदस्य घर लौट करके आ जाए, रात को भी वो नहीं आ रही है। वातावरण को एक स्पष्ट करने के लिए लेखक ने संवादों का एक तरह से प्रयोग किया है, संवादों के जरिए दिखाया है कि जो वातावरण है वो बड़ा नीरस सा है। तो उस समय के परिवारों में इस तरह के जो मध्य मध्यम वर्गीय परिवार होते हैं और जहाँ आधुनिकता दिखाने की कोशिश की जाती है, झूठी कोशिश की जाती है, वहाँ ऐसा ही वातावरण होता है। एक दूसरे की परवाह ना करना, अपने आप में मस्त रहना, दूसरे को एक तरीके से सिर्फ अपनी सुविधा का एक साधन समझना, ये सब देश काल वातावरण से लेखक ने यहाँ पर भुवनेश्वर ने बड़े अच्छी तरह से स्पष्ट किया है। आगे है भाषा शैली। भाषा के द्वारा जो पात्र होते हैं उनका एक तरीके से करेक्टर सामने आता है, उनका चरित्र सामने निकल के आता है, उनकी मनोवृत्ति पता चलती है, घटनाएं आगे बढ़ती हैं भाषा से, संवाद से, संवाद भाषा से ही बनते हैं ना। तो यहाँ भी भाषा शैली जो है इसमें सरसता है, बोधगम्यता है, स्पष्टता है और हृदयग्राही आता है, मतलब आसान भाषा है, दिल तक छूती है, दिल को पकड़ती है, बिल्कुल समझ में आती है और चीज़ों को कहीं ना कहीं लोग कनेक्ट कर पाते हैं, जुड़ पाते हैं। और गतिशीलता का गुण इसमें कथा प्रवाह में संवाद छोटे-छोटे हैं, कई जगह बड़े संवादों का भी इस्तेमाल किया गया है, जहाँ पर लेखक ने पुरुष चरित्र के द्वारा या महिला चरित्र के द्वारा या युवक चरित्र के द्वारा कुछ चीज़ों को उदाहरण देकर के स्पष्ट कराने की कोशिश की है। वहाँ पर डायलॉग संवाद बड़े भी हो गए हैं, लेकिन वो संवाद छोटे नहीं हो सकते थे। तो अपनी अपनी जगह पर छोटे और बड़े संवाद बिल्कुल सार्थक हैं। तो मनोवैज्ञानिक कथ्य को, एक मनोवैज्ञानिक कथ्य है, उसको एकांकीकार ने भाषा शैली के द्वारा विश्लेषित किया है। वास्तव में एक सफल और सार्थक एकांकी कही जा सकती है। भाषा शैलीगत वैशिष्ट्य का एक उदाहरण निम्न प्रकार है, ये हमने ऊपर पढ़ लिया था, ये ये था बेटा जो हमने पढ़ा था कि भाईजान शादी एक गहरी समस्या है ना। आगे उद्देश्य इसका क्या है? पाश्चात्य एकांकीकारों में जहाँ रस को विशेष महत्व नहीं दिया जाता है, वहाँ उसके उद्देश्य पर ज़्यादा बल दिया जाता है। और एकांकी हमारे यहाँ कहीं ना कहीं पश्चिम का ही अनुसरण है बेटे, तो इसमें रस का उद्देश्य इतना नहीं होता है। आंतरिक और बाह्य संघर्ष जो होते हैं उन्हीं को दर्शाया जाता है। तो इस एकांकी में भी एकांकीकार भुवनेश्वर जो है उन्होंने मध्यम वर्गीय जीवन में दाम्पत्य जीवन के मधुर नहीं बल्कि कटु जीवन के विविध पहलुओं को प्रकाश में लाए हैं।
स्वाभाविक रूप से स्त्री पुरुष जो है उनका आपस में प्रेम व्यवहार होता है, उससे उनके संबंध मजबूत होते हैं। आपस में एक दूसरे की परवाह करते हैं, एक दूसरे थोड़ा बहुत एक दूसरे की परवाह करते हुए लड़ते हैं, तो उससे उनके संबंध मजबूत होते हैं। उनका प्रेम व्यापार बिल्कुल भी नहीं है दोनों का, दोनों एक दूसरे की परवाह नहीं कर रहे हैं, एक दूसरे को मशीन का पुर्जा ही मान रहे हैं एक तरीके से। तो यहाँ पुरुष और स्त्री के संबंधों की जो स्थिति दिखाई गई है वो एक ऊब और टीस के रूप में बहने के अलावा ज़्यादा कुछ लगती नहीं है। मधुरता सरसता उनके संबंधों में बिल्कुल भी नहीं है। कसावपूर्ण तनावपूर्ण उनका संबंध है, वही माहौल बना हुआ है, उसी को सामने लाना एकांकी का मुख्य उद्देश्य है। और यही उस समय की उस समाज की विसंगति थी जिससे कि लेखक ने एकांकी के माध्यम से दिखाया है। अब अगला होता है अभिनयता। अभिनयता कहते हैं यानी कि इस पर अभिनय किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, इसको प्ले की तरह से, कहीं नाटक की तरह से मंच पर दिखाया जा सकता है या नहीं। तो अभिनय एकांकी का अंतिम तत्व होता है। इसे मान्यता कई लोग देते हैं, कई लोग नहीं भी देते हैं, है ना। लेकिन हम लोग इसको पढ़ लेते हैं तो इसके जो संवाद हैं, जो दृश्य हैं, उनमें कुछ भी ऐसा कुछ क्लिष्ट नहीं है कि इसे मंच पर खेला ना जा सके, इसको मंच पर प्ले किया जा सकता है, परफॉर्म किया जा सकता है। तो अभिनयता की दृष्टि से भी एक सफल एकांकी है। इसमें समय सीमा, पात्र सीमा, साज सज्जा का विशेष ध्यान दिया है लेखक ने। मेज है, खाने की मेज है, किचन दिखाया, किचन बंद पड़ा है, है ना, और पत्नी चली गई है, तो ये सारी सारी चीज़ें हैं, ये सब कोई भी व्यक्ति दिखा सकता है। स्ट्राइक एकांकी के मूल संवेदना सामाजिक संबंधों की महत्ता पर प्रकाश डालना है और पति पत्नी के बीच बिखरते हुए संबंधों को फिर से समेटने, समेटने का उनका एक प्रयास है एक तरीके से एकांकी। तो इस एकांकी के माध्यम से भुवनेश्वर भारतीय समाज की पारिवारिक संरचना को तोड़ते हुए स्वतंत्र होने की जो बात है उसको कह रहे हैं। इस एकांकी के माध्यम से वो पति पत्नी के बीच के बिखरते संबंधों को फिर से समेटने का प्रयत्न करते हैं। तो कुल मिलाकर के एकांकी अपने उद्देश्य में सफल होती है। तो ये थी हमारी एकांकी भुवनेश्वर, भुवनेश्वर की लिखी हुई स्ट्राइक, जिसे आज हमने पढ़ा, जिसकी समीक्षा की। I hope आपको समझ आई होगी। जहाँ भी कहीं आपको कुछ डाउट है तो आप लोग बेटे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और साथ ही बेटे अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए बेटा। आपकी परीक्षाओं के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत। बेटे किसी को भी कहीं कोई समस्या है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, बेझिझक पूछिए बेटा, आपको जवाब जरूर मिलेगा बेटे।